नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया टीवी, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वक्त हो गया है राजधर्म का। राजधर्म में आज बात होगी झारखंड से लेकर महाराष्ट्र की सियासत की और बुलडोजर पर सुप्रीम ब्रेक की भी। आपको बताऊंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने कैसे बुलडोजर एक्शन पर ब्रेक लगा दिया, सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर एक्शन के लिए क्या-क्या गाइडलाइंस जारी की, सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर की मनमानी पर कैसे लक्ष्मण रेखा खींच दी है। अब कोई भी सरकार को उस लक्ष्मण रेखा को पार करना कितना संभव होगा, आज मैं एक एक डिटेल आपको बताऊंगी। साथ ही झारखंड के रण की भी बात होगी। आपको सीधे ग्राउंड से रिपोर्ट दिखाऊंगी और बताऊंगी कि, कि 43 सीटों पर वोटर्स किन-किन मुद्दों पर वोट डाल रहे हैं, झारखंड के रण में कौन आगे चल रहा है, कौन कहां पिछड़ रहा है। साथ ही बात महाराष्ट्र की भी होगी, जहां बैग चेकिंग पर सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है। पहले उद्धव, फिर फडणवीस, अब किसकी हुई बैग की चेकिंग, ये देखेंगे आप राजधर्म में। लेकिन सबसे पहले बात आज की सबसे बड़ी खबर, बुलडोजर पर सुप्रीम ब्रेक की। उत्तर प्रदेश हो या मध्य प्रदेश, राजस्थान हो या फिर कोई दूसरा स्टेट, अब अपराधियों पर बुलडोजर एक्शन लेना इतना आसान नहीं रह गया है, क्योंकि देश की सबसे बड़ी अदालत ने बुलडोजर एक्शन के लिए एक लक्ष्मण रेखा खींच दी है, जिसे पार करना ना तो किसी सरकार के लिए आसान होगा और ना ही कोई अधिकारी इसकी जुर्रत कर पाएगा। अब क्यों, उसे आपको समझना होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर की मनमानी पर ब्रेक लगा दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने यह तय कर दिया है कि अब बुलडोजर चलाने से पहले क्या करना होगा, इसके लिए गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट की आपको पालन करनी होगी। आपको यह जानना जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट के आज के अपने फैसले के दौरान क्या सख्त टिप्पणियां की, नियमावली जो है, जो गाइडलाइंस है, वो मैं आपके सामने रखूंगी। लेकिन पहले आप जानिए, आज पूरे देश की निगाह सुप्रीम कोर्ट की तरफ टिकी हुई थी, क्योंकि बुलडोजर न्याय पर सुप्रीम कोर्ट आज अपना फैसला सुना रहा था। अब आप देखिए, जिन बातों पर सुप्रीम कोर्ट की तल्ख टिप्पणी थी, सरकार और अफसर जज नहीं बन सकते, सरकार और सरकारी अधिकारी वो न्यायपालिका की जगह नहीं ले सकती। सर्वोच्च अदालत ने क्या कहा, यदि कोई सरकार या फिर कोई अफसर ये काम करने की कोशिश करता है तो ये कानूनन गलत है। घर केवल एक प्रॉपर्टी नहीं है, बल्कि लोगों की उम्मीद है। आगे सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि घर छीनना मौलिक अधिकार का हनन करना है। किसी एक की गलती की, किसी एक के गुनाह की सजा पूरे परिवार के सिर पर से छत छीनकर, उनका आशियाना छीनकर ये नहीं किया जा सकता। सबको गुनाह की सजा नहीं दी जा सकती।
अब अगर गाइडलाइंस का उल्लंघन होता है, कानूनी प्रक्रिया का पालन नहीं किया जाता है, तो ऐसी सूरत में गलत कार्रवाई करने पर उस सरकारी अधिकारी पर भी एक्शन लिया जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जवाबदेही सीधी सीधी सरकारी अधिकारी की है। कोर्ट ने कहा कि एक की सजा पूरे परिवार को नहीं, घर गिराना आखिरी रास्ता है और ये साबित करना होगा कि क्या वाकई में घर गिराना जरूरी है। अगले पक्ष को सुने बिना घर नहीं गिराया जा सकता।
सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि right to shelter and right to live जो ये है आर्टिकल 21 के अंदर से इतने इंपॉर्टेंट राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड करे हुए हैं सिटीजन्स को, इन राइट्स को आप इतनी आसानी से, स्टेट इतनी आसानी से ले नहीं सकता है, उसको जस्टिफाई करना पड़ेगा। और कोर्ट ने बड़ा सख्ती से बोला है कि जस्टिफिकेशन के लिए उनको पूरा ये नोटिस देना पड़ेगा, पंद्रह दिन का नोटिस देना पड़ेगा, रजिस्टर्ड पोस्ट नोटिस को देना पड़ेगा। और उसके बाद जब वो नोटिस की सर्विस हो जाएगी उसके बाद वो अपना इसको, इसकी, इसकी प्रोसीडिंग्स जो है वो जो, जो भी ऑथराइज्ड ऑफिसर्स होंगे उसकी जुडिशियल तरीके से एक प्रोसीडिंग्स जो होगी उसको, उसको फॉलो करेंगे और उसके बाद कोई एक्शन लिया जाएगा, तब उसके बाद ही कोई एक्शन लिया जाएगा। और ये जो भी प्रोसीडिंग्स होंगी, जो भी पोर्टल पर जो ये नोटिस दिया जाएगा, ये सारी की सारी चीज़ों का वीडियोग्राफी होगी। इवन कि अगर कोई डिमोलिशन करा जाएगा किसी पब्लिक प्लेस पर या कोई, कोई पब्लिक लैंड पर या कोई फुटपाथ पर या कोई इस तरह से जो भी कुछ होगा तो उसकी भी पूरी कंप्लीट वीडियोग्राफी करी जाएगी।
जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन की बेंच ने बुलडोजर एक्शन पर अपने आदेश को सुनाते हुए यहां तक कहा कि घर किसी की सिर्फ प्रॉपर्टी नहीं होती है, बल्कि उसकी उम्मीद होती है। हर किसी का सपना होता है कि उसका आश्रय उससे कभी ना छीने, यानी कि कई सालों की मेहनत होती है और उसके बाद फिर किसी का घर तैयार होता है। देश की अदालत ने उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में हुए बुलडोजर एक्शन को लेकर जो याचिका दाखिल हुई थी उस पर फैसला सुनाते हुए अनुच्छेद 142 का जिक्र किया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के अनुच्छेद 142 का ही जिक्र क्यों किया। आइए उसके बारे में भी आपको बता देती हूँ, जरा बड़ी स्क्रीन पर आपको लिए चलती हूँ। दरअसल संविधान के अनुच्छेद 142 से सुप्रीम कोर्ट को विवेकाधीन शक्तियां प्राप्त होती है जो किसी भी मामले में पूर्ण न्याय सुनिश्चित करने के लिए विशेष आदेश देने की ताकत देता है और यह फैसला किसी एक केस के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए लागू होता है और यह आगे के लिए एक नजीर भी बनता है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 142 के तहत ही यह फैसला सुनाया, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट को विवेकाधीन शक्ति देता है और केवल एक राज्य किसी एक शहर के लिए नहीं बल्कि पूरे देश में फैसला लागू होता है। ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार अनुच्छेद 142 का हवाला दिया हो।
इससे पहले राम मंदिर है, राम मंदिर का जो मामला रहा, राजीव गांधी हत्याकांड जैसे कई फैसलों में अनुच्छेद 142 का हवाला दिया गया ताकि कि इसकी व्यापकता पूरे देश में लागू की जा सके। बुलडोजर एक्शन पर देश की सर्वोच्च अदालत ने यह साफ कर दिया कि किसी आरोपी का घर केवल इसलिए नहीं गिराया जा सकता क्योंकि उस पर किसी अपराध का आरोप है। अदालत ने कहा कि आरोपों पर सच्चाई का फैसला केवल न्यायपालिका ही कर सकती है। साथ ही देश की ऊपरी अदालत ने इस बारे में गाइडलाइंस भी जारी की, जिसके मुताबिक अगर अब कोई बुलडोजर एक्शन होगा तो उन्हें इन नियमों का पालन करना होगा। वो नियम क्या है अब वो मैं आपके सामने एक करके रख देती हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में सबसे पहले तो ये साफ कर दिया है कि बिना किसी कारण के, बिना नोटिस दिए निर्माण को नहीं गिराया जा सकता, यानी कि पहले आपको नोटिस जारी करना होगा। जरा पहला पॉइंट लेकर आइए स्क्रीन पर। तो पहले तो आपको कारण बताने वाला नोटिस जारी करना होगा, उसके बिना आप घर नहीं गिरा सकते। और ये नोटिस कैसे जाएगी? इस नोटिस को रजिस्टर्ड डाक के जरिए भेजना होगा। उतने से ही काम नहीं चलेगा, बल्कि मकान पर भी नोटिस चिपकाना होगा। ऐसा नहीं है ये कोई नई प्रक्रिया है, इससे पहले भी इस तरीके की प्रक्रिया अपनाई जाती थी, मकानों पर नोटिस बाकायदा चिपकाया जाता था, या उत्तर प्रदेश में जितने भी बुलडोजर एक्शन हुए हैं उसमें भी नोटिस चिपकाया गया है। अब नोटिस चिपकाने के बाद पंद्रह दिन का समय देना होगा। अभी आप हाल में क्या देख रहे थे कि तीन दिन के अंदर भी बुलडोजर चल गया, लेकिन अभी पंद्रह दिन का इंतजार करना होगा, समय देना होगा। और नोटिस में जो निर्माण है उसकी पूरी जानकारी, कहां-कहां गलत है आ, उसकी पूरी जानकारी शामिल होनी चाहिए, कारण बताना होगा। अब आगे देखिए, नोटिस की जानकारी डीएम को भी देनी होगी। डीएम एक नोडल अधिकारी अफसर इसमें नियुक्त करेगा। डिजिटल पोर्टल पर बाकायदा ऑर्डर को अपलोड किया जाएगा। निर्माण गिराने की पूरी वीडियोग्राफी होगी, कितना कंस्ट्रक्शन गिराया जा रहा है, कितना कंस्ट्रक्शन अवैध था, वो जानकारी देनी होगी, उसकी वीडियोग्राफी करनी होगी और नोटिस में निर्माण गिराने का कारण बताना होगा।
कोर्ट ने ये कहा है कि ये घर का जो मामला है, घर तोड़ने का मामला बहुत ही सीरियस इशू है। किसी इंसान का घर जो होता है वो एक सिर्फ एक्यूज्ड का घर नहीं होता, वो पूरी फैमिली का घर होता है और पूरी फैमिली के एस्पिरेशंस एंड होप उस घर से जुड़े होते हैं, उसके फ्यूचर उससे जुड़े होते हैं। तो इस तरह से अगर अथॉरिटीज़ घर को तोड़ती है तो बिल्कुल गलत है और इलीगल है। दूसरी बात ये कही कि अगर घर किसी ने गलत तरीके से बनाया है तो उसको देखना पड़ेगा अलग-अलग एंगल से। उसमें एक बात तो ये होगी कि क्या वो पूरा घर इलीगल है या उसका कुछ पोर्शन इलीगल है, या फिर उसको कंपाउंडिंग किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। ये सब देखने के बाद उस पर एक अप्रोप्रिएट ऑर्डर पास किया जाएगा, फिर वो कलेक्टर को भेजा जाएगा। कलेक्टर उसमें आ, वो एक, एक, एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट करेगा, फिर उस नोडल ऑफिसर के सामने उसकी सुनवाई होगी और सुनवाई होने के बाद जब फाइनल फैसला आएगा उसको वेबसाइट पोर्टल पे अपलोड किया जाएगा।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में केवल ये तय नहीं किया है कि बुलडोजर एक्शन कैसे होगा, बल्कि बुलडोजर एक्शन लेने से पहले किन किन बातों का ख्याल रखना होगा वो भी सुप्रीम कोर्ट ने जिम्मेदारी तय कर दी है। अब आप देखिए, देश की सबसे बड़ी अदालत ने कहा कि जो अफसर मनमानी करेगा या एक तरफा एक्शन लेगा तो ऐसे अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब इसको आप ऐसे समझिए कि मान लीजिए एक गली में 40 घर बने हुए हैं, वो 40 के 40 अवैध है, लेकिन केवल एक घर अगर गिराया जा रहा है, क्यों? क्योंकि वो दोषी है या वो अपराधी है, तो ये मनमानी ही कहलाई जाएगी, क्योंकि सही कारण बताना होगा। अब आगे देखिए, अदालत ने कहा कि वैसे अधिकारी को बख्शा नहीं जाएगा जो नियमों का पालन नहीं करता है। दोषी अधिकारी से निर्माण का पूरा खर्च वसूला जाएगा, यानी व्यक्तिगत तौर पर उस अधिकारी को पूरा खर्च देना होगा, दोषी अधिकारी को मुआवजा भी देना होगा, क्योंकि अगर नियमों का पालन नहीं कर रहा है सरकारी अधिकारी तो फिर उनके ऊपर अदालत की अवमानना का आरोप होगा। इतना ही नहीं, अदालत ने यह भी कहा कि गिराए गए कंस्ट्रक्शन के पुनर्निर्माण का खर्च भी अधिकारी को ही उठाना होगा।
किसी भी अक्यूज के घर को किसी भी बात पे किसी पे भी इल्जाम लगा के घर तोड़ देते थे। अब सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश पास किया है कि आपको नोटिस देना पड़ेगा, कम से कम पंद्रह दिन का वक्त देना पड़ेगा, जो कंपाउंडेबल है प्रॉपर्टी का पार्ट उसे कंपाउंड किया जाएगा। और अधिकारियों पे एक जिम्मेदारी डाल दी गई कि अगर कोई अधिकारी गलती कर रहा है, कानून तोड़ रहा है इससे रिलेटेड, तो उनकी पर्सनल जिम्मेदारी होगी अगर उन्होंने कोई प्रॉपर्टी डिमोलिश की है, इलीगली डिमोलिश की है, तो उसको रेस्टिट्यूट करने की। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रावधान बना दिया है कोर्ट ने, क्योंकि अधिकारी भी अब एक बार सोचेंगे जब उनकी खुद की जिम्मेदारी, उनके खुद के जेब से पैसा जाएगा, जब किसी गरीब मजलूम या किसी माइनॉरिटी का या किसी का घर जब तोड़ देते थे तो वो उस पर ज़्यादा सोचते नहीं थे। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि अगर एक जगह घर है वहाँ पे और आपने एक ही लाइन में घर, आपने बस एक घर पकड़ा उसको तोड़ दिया, तो ये दिखाता है कि एक भेदभाव है। अगर एनक्रोचमेंट है उसी लाइन में बाकी घर हैं तो वो भी एनक्रोचमेंट है। तो लॉजिकल यही है कि अगर आप, आप स्टेट हैं, आप बायस नहीं हो सकते किसी के अगेंस्ट, आप पे जिम्मेदारी है कि आप आर्बिट्रेरी नहीं हो सकते, बायस नहीं हो सकते। तो उसके लिए उन्होंने कहा कि अगर एक घर है और आपसे वो तोड़ रहे हो तो वो दिखाएगा कि ये एक आपका बायस है, एक प्रेजुडिस है एक पर्टिकुलर लोगों के या कम्युनिटी के।
दरअसल उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में अपराधियों के खिलाफ सरकार लगातार बुलडोजर एक्शन कर रही थी और इसी के खिलाफ जमीयत ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। सुप्रीम कोर्ट ने अब इसके लिए गाइडलाइंस भी तय कर दी है। अब ये सवाल उठ रहा है कि क्या अतिक्रमण के खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा? तो इस मामले में भी स्पष्टीकरण आपको दे दूं, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में यह क्लियर कर दिया है कि जो भी सार्वजनिक स्थलों पर, यानी कि मान लीजिए मार्केट का एरिया है, नदियों का इलाका है, सड़क के किनारे का अतिक्रमण है, अगर वहां पर कोई अतिक्रमण कर रहा है तो उसके खिलाफ कानूनी तौर पर एक्शन लिया जाएगा।
योगी के बुलडोजर पर सुप्रीम कोर्ट ने ब्रेक लगा दी तो अखिलेश यादव का इस पर कमेंट भी आना ही था। समाजवादी पार्टी के मुखिया ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया और कहा कि अब किसी गरीब का घर नहीं टूटेगा और आज से बुलडोजर गैराज में खड़ा रहेगा।
इस सरकार का जो बुलडोजर प्रतीक बन गया था, उसके खिलाफ जो टिप्पणी की है, जिस तरीके से घर तोड़ा गया था बुलडोजर से, उसके खिलाफ कोर्ट में गए और उसके बाद जो जजमेंट आया है, ऐसे कम फैसले होते हैं जहां पर सरकार को जुर्माना देना पड़ता है। क्या कोई सोच सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार पर 25 लाख का जुर्माना लगाया है? न केवल जुर्माना लगाया है, बल्कि ऐसे दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए भी कहा है जिन्होंने बुलडोजर चला करके किसी का घर तोड़ने का काम किया है। जो घर तोड़ना जानते हैं उनसे क्या उम्मीद करोगे आप? जो घर तोड़ने में सेकंड न लेते हो उनसे क्या उम्मीद करते हो? कम से कम आज के बाद उनका बुलडोजर हमेशा हमेशा के लिए खड़ा हो जाएगा गैराज में, अब किसी गरीब का घर नहीं टूटेगा। इससे ज्यादा सरकार के खिलाफ टिप्पणी और क्या हो सकती है?
अखिलेश यादव के साथ ही जमीयत उलेमा ने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया है। जमीयत ने ही बुलडोजर एक्शन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। जमीयत उलेमाए हिंद के सेक्रेटरी नियाज फारूकी ने कहा कि इस फैसले का बहुत दिनों से इंतजार था, अब किसी का घर डिमोलिश नहीं होगा।
न्याज साहब, ये बताएं कि मुतमईन हैं आप, इसी तरह की तवक्को उम्मीद कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट से?
जी, एक, इस फैसले का बहुत ही बेचैनी से इंतजार था, क्योंकि इससे लाखों जिंदगियां मुतासिर हो रही थी। पूरे मुल्क का मामला था। सरकारों द्वारा जो है इस कानून को, जो राइट टू लाइफ है और जो right to follow the due procedure of law है, इसको जो है रूल ऑफ लॉ के खिलाफ जो सरकारों ने रवैया अख्तियार किया था, खासतौर से मध्य प्रदेश की सरकार है, राजस्थान की सरकार है, यूपी की सरकार है, उत्तराखंड की सरकार है, आसाम है, गुजरात है, हर जगह पे ये एक तरह का वो चल पड़ा था कि अचानक उठे और रात रातों रात जो है डिमोलिशन कर दिया। इसको रोकना बहुत जरूरी था। इस फैसले में जितनी तफसील के साथ और सारे पॉइंट्स को कवर किया गया है, हमें उम्मीद है कि इससे ये जो है रुकेगा।
कोर्ट का जो फैसला है ये आप लोगों की हिम्मत बढ़ा रहा है, लेकिन दूसरा पक्ष ये कहेगा कि भाई ऐसे लोग जो आरोपी है या दोषी है उन लोगों पर जो कार्रवाई हो रही थी वो रुक जाएगी।
देखिए, जो अदालत में जो जो रूल ऑफ लॉ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अदालत की खुद अपनी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी अगर आप रूल ऑफ लॉ को नहीं फॉलो करेंगे। उसके अंदर जो है सजा देने का हक सिर्फ अदालतों को है, जुडिशरी को है। जो हमारा एग्जीक्यूटिव है उसको सजा देने का हक नहीं है, सजा को इम्प्लीमेंट करने का हक है, सजा को डिसाइड करने का हक नहीं है।
सीएम योगी के बुलडोजर पर सुप्रीम ब्रेक लगा तो विपक्ष बीजेपी पर हमलावर हो गया। मुस्लिम संगठन भी बेहद खुश हैं, लेकिन बीजेपी की सहयोगी पार्टी का कहना यह है कि सरकार कानून के दायरे में ही काम करती रहेगी। यूपी सरकार के मंत्री ओपी राजभर ने बुलडोजर एक्शन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। साथ ही यह भी साफ कर दिया कि अगर किसी ने कब्जा किया है तो फिर कार्रवाई तो होगी ही।
ये सुप्रीम कोर्ट ने आज काफ़ी कड़ी टिप्पणियाँ की हैं जो बुलडोज़र जिस तरह से चलाया जाता है, तो अब सरकार क्या करेगी?
कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हम स्वागत करते हैं, जो निर्देश होगा, जो आदेश है उसका पालन होगा। लेकिन कोर्ट ने ये नहीं कहा कि आप रेलवे की ज़मीन कब्जा कर लो, वन विभाग की ज़मीन कब्जा कर लो, वर्ग छह की ज़मीनें हैं कब्जा कर लो, किसी की संपत्ति कब्जा कर लो, ये कोर्ट ने नहीं कहा है। अगर आप गलत करोगे भाई तो किसी की अगर निजी संपत्ति आपने कब्जा की है तो उसको तो खाली करना पड़ेगा ना।
कोर्ट ने कहा कि जिसका घर आप बुलडोज़र चला रहे हैं उसको कम से कम पंद्रह दिन का नोटिस दिया जाना चाहिए, जो हम देखते हैं कि यहाँ नहीं होता है, तो अब कैसे चलेगा बुलडोज़र?
नहीं देखिए, कोई भी कार्रवाई अगर इस तरह की हुई है, और कार्रवाई ऐसे नहीं होती है, कार्रवाई के लिए बाकायदे उसको नोटिस दी जाती है कि आपका जो मकान है ये अवैध बना हुआ है, सरकारी संपत्ति में बना हुआ है, सरकारी ज़मीन में बना हुआ है और आप इसको खाली कर दीजिए। जब नहीं खाली करेंगे तो आपको पंद्रह दिन में इसको हम गिरा देंगे, तो सूचना दी जाती है। और हम फिर कह रहे हैं कि न्यायालय के आदेश का हम लोग पालन करेंगे और किसी की निजी ज़मीन पर कोई कब्जा करेगा तो उसको खाली भी कराया जाएगा।
तो ये जो फैसला है इसका क्या असर उत्तर प्रदेश में आप देखते हैं, जहाँ पर बुलडोज़र एक्शन बहुत ज़्यादा होता है?
नहीं, फैसला है तो फैसले का पालन तो कहीं किया ही जाएगा। हम किसी की निजी प्रॉपर्टी कहाँ गिरा रहे हैं?
इधर कांग्रेस पार्टी ने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि अब बुलडोजर की राजनीति बंद हो जाएगी।
नरेंद्र मोदी की सरकार आने के बाद जो डर की राजनीति जो शुरू हुई, ईडी, सीबीआई, वैसे कुछ राज्यों में बुलडोजर की राजनीति शुरू हुई और डर पैदा करने का जो काम शुरू किया है, सत्ता का दुरुपयोग जो लोग करते हैं उसको सुप्रीम कोर्ट ने आज जो फटकार लगाई उसका हम स्वागत करते हैं।
<laughs> दरअसल जब बुलडोजर एक्शन की शिकायत सुप्रीम कोर्ट पहुँची थी, तभी सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि इस पर ऑल इंडिया बेसिस पर गाइडलाइंस जारी करने की जरूरत है और इसी के तहत आज सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस जारी भी की। लेकिन समाजवादी पार्टी के महाराष्ट्र के नेता अबू आजमी ये कह रहे हैं कि जिन लोगों का मकान ध्वस्त हुआ है उन्हें मुआवजा मिलना चाहिए, दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग की।
बुलडोजर इंसाफ को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ा फैसला दिया है। समाजवादी पार्टी की क्या भूमिका है?
नहीं नहीं, मैं देख रहा हूँ पिछले कितने सालों से ज़बरदस्ती लोगों के घर तोड़े जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले का मैं बहुत ही इसका स्वागत करता हूँ और कम से कम इस वक्त ये फैसला आया, कम से कम उत्तर प्रदेश के रहने वाले लोग या भारत में जहाँ जहाँ ये चीज़ें चल रही हैं उसको एक राहत की सांस लेंगे वो लोग। मेरा एक मेरा ये कहना है कि जितने घर इन्होंने तोड़े हैं उन सब का हर्जाना सरकार से लेना चाहिए, सबका पैसा दो कि बेचारे लोग, गरीब लोगों का घर तोड़ना इस तरह से, और उनके उन्होंने उन्होंने गुंडागर्दी किया है या नहीं किया है, क्राइम में है या नहीं है, ये कोर्ट फैसला करेगा, सरकार कैसे फैसला कर सकती है। बहुत सख्त इस पे जो है होना चाहिए फैसला, और जितने भी उन्होंने तोड़े घर ना, उन सब घरों का पैसा सरकार से भरवाना चाहिए और उन अफसरों को जिन्होंने मनमानी किया है उन सबको सस्पेंड करके जेल भेजना चाहिए।
बिल्कुल, मैं उसी पर एक ऑब्जर्वेशन ये भी कहा कि किसी एक का अगर किसी एक ने गलती की तो उसकी सजा पूरे परिवार को नहीं मिलनी चाहिए। रात के वक्त इस तरह से महिलाओं बच्चों को सड़क पर देखना बेहद दुखद है।
नहीं नहीं, एक ने किया मतलब एक ने अगर गलती किया तो घर कैसे तोड़ सकता है? एक ने गलती किया, क्या क्या केस प्रूव हो गया, सब कुछ हो गया? एक ने गलती किया, पूरे फैमिली को उसका वो, वो जो है भुगतान करना पड़ता है। मैं समझता हूँ गलती अगर किसी ने किया तो उसका कोर्ट का पूरा वो होना चाहिए और कोर्ट से ऑर्डर लेना चाहिए कि आप इसका हम घर गिराएँगे। आप उसमें एक, एक प्रोविजन बढ़ा दीजिए ना कि इसको सजा इतने साल की प्लस इसका घर डिमोलिशन, अगर कोर्ट परमिशन देता है तो करिए आप, लेकिन इस तरह से करना बिल्कुल से अन्याय है।
योगी सरकार पर आप लगातार आरोप लगा रहे थे, अब जब यूपी से शुरू हुआ सिलसिला मध्य प्रदेश पहुँचा, राजस्थान पहुँचा, अन्य भी राज्यों में हमने देखा इस तरह की घटनाएँ हुई। अब आपको लग रहा है कि आ, सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश के बाद आपको लग रहा है कि ये चीजें रुकेंगी?
नहीं, अब जो सुप्रीम कोर्ट से बड़ा कौन है? अगर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि रुकना चाहिए तो हंड्रेड परसेंट रुकना चाहिए, और नहीं रुकती है तो जो जिनकी सरकार उनको सस्पेंड कर देना चाहिए।
जमीयत उलेमाए हिंद के अध्यक्ष मौलाना अरशद मदनी ने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। मदनी ने कहा कि एक आदमी की गलती की सजा पूरे परिवार को देना ये कहीं से सही नहीं है।
हम तो ये समझते हैं और हम गए भी थे इसी बुनियाद पर कि किसी शख्स के मकान को गिरा देना जो उसकी सारी ज़िंदगी की कमाई की चीज़ थी, ये कानून के ख़िलाफ़ है। और जो कुछ किया जा रहा है वो गरीब लोगों की कमाई और उनकी ज़िंदगी की पूरी मेहनत के वो गोया के एक मर्तबा एक दिन में एक घंटे के अंदर बुलडोज़र चला करके मिसमार कर देना है। फिर यही नहीं बल्कि जो केस हुए थे उसके अंदर ऐसा भी है कि किराए के मकान में आदमी रहता है, उस मकान को बुलडोज़र से गिरा दिया गया। आदमी उसके अंदर माँ भी है, बाप भी है, भाई बहन भी है, बच्चे भी हैं, बीवी भी हैं। अगर एक आदमी से कोई गलती हो गई, उन सब की दुनिया को जहन्नम बना देना, बेसहारा बना देना, ये बुलडोज़र के नताइज थे।
अब बात झारखंड इलेक्शन की करते हैं, वायनाड की करते हैं। झारखंड से लेकर वायनाड तक दिग्गजों की साख दांव पर लगी है। झारखंड में पहले चरण का रण जारी है, तो वहीं वायनाड में आज प्रियंका गांधी का बड़ा इम्तिहान है। इसके अलावा 10 राज्यों की इकतीस विधानसभा सीटों पर भी आज वोट डाले जा रहे हैं, लेकिन पहले बात झारखंड की करेंगे। झारखंड में आज 15 जिलों की 43 सीटों पर पहले चरण की मतदान की तस्वीरें आपके सामने। झारखंड में कुल इक्यासी विधानसभा सीटें हैं, बहुमत के लिए इकतालीस चाहिए। आज शाम तक तैंतालीस सीटें तो लॉक हो जाएँगी, यानी कि झारखंड में अगली सरकार किसकी बनेगी पहले फेज के मतदान में करीब करीब डिसाइड हो जाएगा। बड़ी बात यह है कि आज जिन 43 सीटों पर मतदान हो रहा है उनमें 17 जनरल, 20 आदिवासी और 6 एससी सीटें हैं, यानी कि जिसे भी आदिवासियों का सपोर्ट मिलेगा वही झारखंड में बाजी मारेगा। अब झारखंड में कौन कहां भारी है, कहां कांटे की फाइट है, किसकी हवा टाइट है, इसकी एक एक डिटेल आपको बता दूं। लेकिन उससे पहले झारखंड चुनाव से जुड़ा हुआ एक बड़ा अपडेट दे दूं। झारखंड में सुबह से ही पोलिंग बूथ पर लंबी कतारें हैं, लोग बड़ी संख्या में वोट डालने के लिए निकल रहे हैं। दोपहर तीन बजे तक झारखंड में 50 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। सिमडेगा में चौवन प्रतिशत और लोहरदगा में पचपन प्रतिशत वोट डाले जा चुके हैं, जबकि रांची में चवालीस और कोडरमा में इक्यावन प्रतिशत वोट पड़ चुका है। हजारीबाग में उनचास प्रतिशत और खूंटी में पचपन प्रतिशत मतदान हुआ। झारखंड की पूरी वोट रिपोर्ट क्या है, किस जिले में कितनी वोटिंग हुई है, आइए वो आपके सामने आंकड़ा रख देती हूं। चतरा में उनचास प्रतिशत मतदान हुआ है। सिमडेगा की बात करें तो यहां पर चौवन प्रतिशत मतदान हुआ। चंपारण पूर्वी सिंहभूम में अड़तालीस प्रतिशत, गढ़वा में पचास प्रतिशत, गुमला में छप्पन, लोहरदगा में पचपन प्रतिशत, लातेहार में चौवन, कोडरमा में इक्यावन प्रतिशत मतदान हुआ, खूंटी में पचपन प्रतिशत, हजारीबाग में उनचास, पलामू में सैंतालीस, रामगढ़ में पचास प्रतिशत, रांची में चौवालीस प्रतिशत, सरायकेला खरसावां में चौवन प्रतिशत और साथ ही वेस्ट सिंहभूम में पचास प्रतिशत, यानी ओवरऑल आप एवरेज देखें तो 50 प्रतिशत से ऊपर ही मतदान हुआ है। और सबसे अच्छा मतदान का प्रतिशत फिलहाल गुमला से आ रहा है, जहां पे छप्पन प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है।
अभी दो घंटे से ज्यादा का समय बाकी है। शाम होते होते वोटिंग परसेंटेज में बड़े उछाल की भी उम्मीद है। थोड़ी देर पहले क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी ने भी वोट कास्ट किया। महेंद्र सिंह धोनी ने रांची में वोट डाला। उनकी ताजा तस्वीरें भी इस वक्त आपके सामने हैं। वो रांची के रहने वाले हैं और इससे अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए वो भी घर से बाहर निकले। और जब इस तरह से सेलिब्रिटी मतदान के लिए बाहर निकलते हैं तो ये बाकी लोगों को भी जागरूक करता है। तो एक तस्वीर ये भी। अब आप देखिए 2019 का रिजल्ट, झारखंड की जिन 43 सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं उन पर कौन किस पर भारी रहा है और किन मुद्दों पर वोट डाले जा रहे हैं, जो जनता वोट डालकर निकल रही है वो क्या कह रही है वो सब आगे आप जानेंगे। लेकिन उससे पहले आप देखिए जिन 43 सीटों पर मतदान हो रहा है 2019 के चुनाव में कौन कहां पर खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। अब आप देखिए 2019 का नतीजा ये बताता है कि इन 43 में से जेएमएम को 17 और बीजेपी को 13 सीटें हासिल हुई थी। वहीं कांग्रेस को 8 सीटों पर जीत मिली थी, जेवीएम को एक और निर्दलीय के खाते में दो, एनसीपी आरजेडी को भी एक एक सीट हासिल हुई थी। ये तो 2019 का नतीजा रहा। अब मैं आपको रीजन वाइज भी समझाती हूं। पहले फेज की इन 43 सीटों पर कौन कितना भारी दिखाई देता है। <clears throat> सबसे पहले कोल्हान रीजन की बात करें, कुल 14 सीट इस रीजन पर आती है। 2019 में इन्हीं 14 सीटों में जेएमएम 11, कांग्रेस 2 और निर्दलीय एक, और जेएमएम के पास 11 सीटें आई थी। यानी कि यहां पर आप कह सकते हैं कि जेएमएम का पलड़ा भारी रहा 2019 के नतीजों में। पलामू रीजन में आप देखिए कुल 9 सीट है जिसमें बीजेपी के पास 5 सीटें आई, उसके बाद 2 जेएमएम, एक कांग्रेस और एक एनसीपी, यानी पलामू रीजन में बीजेपी का पलड़ा भारी रहा। नॉर्थ छोटा नागपुर रीजन की बात करें, यहां पर बीजेपी को 3, कांग्रेस 2, आरजेडी 1, निर्दलीय 1। अगर आप इसे अभी से कंपेयर करेंगे तो यहां पर तो लगभग मामला बराबरी का ही था। अगर आप अलायंस की नजर से भी देखें तो साउथ छोटा नागपुर रीजन की आप बात करें, कुल 13 सीटें यहां पर आती है, बीजेपी 5 सीटें, कांग्रेस 4, जेएमएम 3 और जेवीएम 1 सीट यहां पर जीत पाई। इस बार बीजेपी को कोल्हान रीजन से बहुत उम्मीदें हैं। कोल्हान के टाइगर कहे जाने वाले चंपई सोरेन इस बार जेएमएम की जगह बीजेपी के लिए जोर लगा रहे हैं। चंपई ये दावा कर रहे हैं कि इस बार कोल्हान रीजन की सभी 14 सीटों पर बीजेपी का कमल खिलेगा।
हमारे साथ चंपई सोरेन जी हैं। झारखंड में पहले फेज की वोटिंग जो है वो हो रही है। पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं झारखंड के और कोल्हान रीजन 2019 के चुनाव में सोरेन साहब, कोल्हान रीजन पूरा जेएमएम को गया था। बड़ा एक उस जीत में एक बड़ी हिस्सेदारी, बड़ी भागीदारी इस कोल्हान रीजन की थी। पूरा रीजन स्वीप किया था।
इस बार का कोल्हान में बदलाव होगा।
इस बार क्या होगा? अच्छा,
पूरा भाजपा के पक्ष में है इस बार।
चौदह की चौदह सीटें भाजपा के पक्ष में है।
पूरा हाँ।
क्या लग रहा है, क्या मुद्दा है जो बीजेपी के लिए, क्या बांग्लादेश घुसपैठ का मुद्दा आप लोगों के लिए काम करेगा, आपको लगता है?
बहुत है। निश्चित बांग्लादेशी घुसपैठ बहाली को रोक दिया गया है, बेरोजगार रोजगार की बात नहीं की है ना।
आदिवासी अस्मिता की बात, आदिवासी अस्मिता की बात लगातार, आदिवासी अस्मिता की बात लगातार हेमंत सोरेन कर रहे हैं। मैया सम्मान योजना है, आपको लगता है इन तमाम चीजों का इम्पैक्ट ग्राउंड पे पड़ेगा और फायदा हो सकता है जीएमएम को?
देखिए, संताल परगना धरती, सिद्धू कान्हू धरती, बांग्लादेशी घुसपैठ वहाँ का आदिवासी के व्यवस्था को चरमरा दिया और वहाँ आदिवासी के जमीन पर वो लोग जबरन कब्जा कर दिया है।
हम्म हम्म हम्म
एक एक टू गांव मिटते गया है। ये बहुत बड़ा मुद्दा बन गया जो ब्रिटिश सरकार ने 1855 में हमारा भी पूर्वजों ने लड़ाई किया था, सिद्धू कान्हू चांद भैरव फूलो झानो, और उस संताल परगना को नामकरण करके गया है। संताल परगना काश्तकारी अधिनियम है ना, उसी धरती में बांग्लादेशी घुसपैठ इतना तेजी से बढ़ गया है, वहाँ का आदिवासी का संख्या घट गया। उससे बड़ा और क्या दुर्भाग्य हो सकता है। चले,
मैया सम्मान योजना, मैया सम्मान योजना का
ये सो आधा अधूरा है। आप बूढ़ा माँ बाप को रोला के मैया सोना योजना, अरे रनिंग आप जो योजना उसको बंद कर दिया, अब बूढ़ा माँ बाप का अपने आंसू गिरा दिया। ये किस तरह का शासन है, किस तरह से व्यवस्था है। चले, थैंक यू.
एनडीए की सरकार आई तो क्या चंपई सोरेन मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं?
ये तो दल की बात है, सबसे बड़ा दल में हम है, वो दल किसको क्या दायित्व देंगे,
पर आप चाहते हैं, आपको लगता है आप सबसे सूटेबल कैंडिडेट होंगे?
दल दल के ऊपर में हम भरोसा है। चले।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो कह रहे हैं दल के ऊपर हमें भरोसा है।
लोकसभा और विधानसभा में झटके के बाद भाजपा ने आदिवासी वोट बैंक में सेंध लगाने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को साधा है। बीजेपी को उम्मीद है कि चंपई के आने से आदिवासी वोट बड़ी तादाद में उनकी तरफ आएगा और यही वजह है कि चुनाव प्रचार के दौरान बीजेपी ने आदिवासियों से जुड़े हुए मुद्दे को जोर शोर से उठाया। पहले चरण की वोटिंग से पहले पूरी लड़ाई को आदिवासी अस्मिता बनाम ट्रिपल जिहाद बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इसके लिए बीजेपी ने बांग्लादेशी घुसपैठियों का बार बार जिक्र किया, लव जिहाद, वोट जिहाद, लैंड जिहाद के मुद्दे को हाईलाइट किया और साथ ही हेमंत सोरेन सरकार के भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के इश्यू को भी चुनावी हथियार बनाया। झारखंड चुनाव में बीजेपी ने आदिवासी वोट पर क्यों और कितना फोकस किया और क्यों पहले ही फेज में आदिवासी डिसाइडिंग फैक्टर में है, उसे भी आपको समझना होगा। झारखंड में एसटी के लिए 28 सीटें रिजर्व हैं, तो वहीं आज 20 सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं।
2019 में इन 20 सीटों में से जेएमएम को 12 और कांग्रेस को केवल 5 सीटों पर ही जीत मिली थी, जबकि बीजेपी को दो और जेवीएम को एक सीट पर जीत हासिल हुई थी। यही वजह है कि बीजेपी बार बार आदिवासी अस्मिता की बात कर रही है। इंडिया टीवी से एक्सक्लूसिव बातचीत में केंद्रीय मंत्री और झारखंड बीजेपी के प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने भी दोहराया कि राज्य की डेमोग्राफी बदल रही है। बांग्लादेशी घुसपैठियों की वजह से झारखंड का अस्तित्व खतरे में है। शिवराज सिंह चौहान ने आरोप लगाया कि सोरेन सरकार घुसपैठियों को संरक्षण दे रही है। उनके आधार कार्ड बनाकर वोटर लिस्ट में नाम लिखवाए गए हैं। घुसपैठियों के घरों पर जेएमएम के झंडे लहरा रहे हैं।
झारखंड के आप प्रभारी भी हैं, क्या प्रमुख मुद्दे रहे हैं झारखंड में जिसे लेकर आप गए, जिसके लेकर बातचीत हुई?
झारखंड में वहाँ का कुशासन, विकास ठप हो गया, आकंठ भ्रष्टाचार में डूबी, ऐसा नंगा भ्रष्टाचार मैंने पूरे हिंदुस्तान में कहीं नहीं देखा। नेताओं के घर से साढ़े तीन तीन सौ करोड़ रुपए एक एक के घर से बरामद हो रहे हैं। भ्रष्टाचार से लोग परेशान हैं, लेकिन उसके साथ साथ रोटी, बेटी और माटी तीनों संकट में है। इंडी गठबंधन की सरकार घुसपैठियों को संरक्षण दे रही है, उनको बसाती है, आधार कार्ड बनाती है, वोटर लिस्ट में नाम लिखाती है, राशन कार्ड बनाती है। सारे घुसपैठियों के घर जेएमएम के झंडे लहरा रहे हैं। जनता ने तय किया है कि अगर झारखंड को बचाना है तो यह अंतिम मौका है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के साथ लोग खड़े हैं, मोदी जी के साथ लोग खड़े हैं।
राहुल गांधी आदि ट्वीट कर रहे हैं, साथ गारंटी भी दे रहे हैं कि इंडिया को वोट करेंगे तो संविधान की रक्षा होगी, इस तरीके की बात।
वो आज कुछ कहते हैं, कल कुछ कहते हैं, उनके कहने की गारंटी नहीं है कि वो क्या कह रहे हैं। यहाँ आरक्षण की बात करते हैं, विदेश में जाते हैं तो कहते हैं आरक्षण खत्म कर देंगे, तो कौन राहुल गांधी की गारंटी पे, कांग्रेस की गारंटी पे भरोसा करेगा?
बेरोजगारी भी एक बड़ा मुद्दा रही झारखंड में।
बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है। इनने कहा था पांच लाख रोजगार देंगे, तीन सौ भी रोजगार नहीं मिले ढंग से, और इसलिए झारखंड का युवा आक्रोशित है। पेपर लीक जैसी घटनाओं ने उसको और उद्वेलित किया है। भारतीय जनता पार्टी ने पंच प्रण में एक प्रण किया है, दो लाख सतासी हजार सरकारी पद भरने का, पांच लाख स्वरोजगार के अवसर सृजित करने का। तो लोग भाजपा के साथ, युवा भी भाजपा के साथ।
अब जब भी शिवराज सिंह चौहान की बात आती है तो लाडली बहना का जिक्र जरूर आता है। गेम चेंजर योजना मध्य प्रदेश में भी रही, महाराष्ट्र में, उड़ीसा में, या, या बात करें छत्तीसगढ़ में, झारखंड में भी लाडली बहना जो है इम्पैक्ट दिखा रही है। लाडली बहना जो आपने इक्कीस सौ रुपये की बात कही वहाँ,
गोगो दीदी योजना के नाम से झारखंड में बनाई। लोग मोदी जी पर भरोसा करते हैं, बीजेपी पर विश्वास करते हैं। हमारी जहां जहां सरकार है, हम बहनों के खाते में पैसे डाल रहे हैं, तो विश्वास मोदी जी पर है, विश्वास भाजपा पर है, इसलिए लोग बीजेपी के साथ खड़ी, बहनें भी हमारे साथ।
कांग्रेस कई जगह कॉपी करती है, लगता है सर।
वो नकल कर, नकल का ढोंग करते हैं, नकल भी नहीं करते। एक आध महीना दे दो और वोट ले लो, और इसलिए लोग उन पर विश्वास नहीं करते।
बात आ रही है लगातार, हमने देखा हरियाणा चुनाव से शुरू हुआ, बटोगे तो कटोगे, ये एक पूरा कैंपेन एक तरीके से पूरा चल गया। फिर प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा एक रहोगे तो एक रहोगे। कैसे देखते हैं इसे, क्या है ये?
नहीं, बटना क्यों चाहिए, एक रहना चाहिए सबको। एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, बात सच है। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, बिखरेंगे तो बर्बाद होंगे। और इसलिए सब एक रहें। कांग्रेस बांटने की काम, बांटने की बात करती है। पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने देश को बांटा और अब राहुल गांधी देश को बांटना चाहते हैं, जात में पात में। भाजपा का कहना पहले राष्ट्र बाद में कास्ट।
आखिरी सवाल हो जाता है, डबल इंजन की सरकार झारखंड में बनने जा रही
निश्चित तौर पर दो तिहाई बहुमत से।
और महाराष्ट्र आगे दूसरे
महाराष्ट्र में भी हमारे महायुति की सरकार बन रही है।
तो ये थे हमारे साथ मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान, आज इनका साफ तौर पर मानना है कि महायुति की सरकार महाराष्ट्र में और झारखंड में भी बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। कैमरा पर्सन प्रदीप त्रिवेदी के साथ अनुराग अमिताभ, इंडिया टीवी, जैत बुधनी।
जमशेदपुर में बड़ी संख्या में वोटर्स पोलिंग बूथ पर पहुँच रहे हैं। वो किन मुद्दों पर वोट कर रहे हैं, उनसे बात की हमारे संवाददाता विजय लक्ष्मी ने।
जमशेदपुर पूर्व के एक वोटिंग पोलिंग बूथ पर इस वक्त हम हैं और जमशेदपुर और झारखंड की 43 सीटों पर पहले फेज में चुनाव जो है वो मतदान हो रहा है। देखिए यहाँ पर तमाम वोटर्स हैं, कुछ फर्स्ट टाइम वोटर्स भी हैं जो वोटिंग के लिए पहुंचे हैं। तो बताइए कितना उत्साह, वोटिंग अभी आपको करनी है?
फर्स्ट टाइम जैसे मैं वोट कर रहा हूँ, मुझे ये मौका मिला कि मैं अपने बूथ को थोड़े मैनेजमेंट के तौर पे देख सकूँ।
एज अ वोटर क्या मुद्दे हैं आपके, क्या लगता है first time
तुम्हारे साथ as a voter as a voter मैं ये चाहूंगा कि मुझे अपने आने वाले जनरेशन्स के लिए और अपने आने वाले टाइम के लिए उन्हें वो सबको देखते हुए मुझे उन्हें वोट देना चाहिए जो यहाँ के सही कैंडिडेट है, ना कि उन्हें जो यहाँ पे अपने व्यक्तित्व को गलत दर्शाते हैं।
चलिए देखिए ये आप बताइए क्या नाम है आपका?
प्रभा देवी।
आ, प्रभा जी, क्या लग रहा है इस बार चुनाव में क्या मुद्दे हैं, महिलाएं क्या सोच रही हैं?
महिलाएं यही सोच रही हैं कि हमको आर्थिक सुविधा मिले, हर तरह से हमारी मदद हो। एक गरीब महिला जो हर चीज़ के लिए ये होती हैं, उनके लिए हर तरह का सुविधा मिले।
मैया मैया सम्मान योजना है जो जेएमएम सरकार है उसकी,
और देखिए अब तो अपना अपना है, जो जीतेगा उसके अनुभव पर ये चल रहा है।
लेकिन क्या ये वोट देने की एक वजह है महिलाओं के बीच में?
हाँ हाँ, ये तो वजह है, क्योंकि हर तरह से हम लोग को सुविधा मिले बच्चों के लिए, हर तरह का, जैसे आजकल पढ़े लिखे बेरोजगार भी घूम रहे हैं, उनके लिए जॉब हो अच्छा, यही सब के लिए आदमी वोट दे रहा है ताकि जीते, हमारा सरकार बने, आर्थिक हम लोग की मदद करे।
क्या भट्टाचार्य जी, किसका लग रहा है पलड़ा भारी और क्या मुद्दे जनता के हैं इस बार झारखंड में?
सब कुछ ठीक ठाक ही है फिलहाल तो बीजेपी आना चाहिए जैसे मुझे लगता है।
क्यों लगता है ऐसा आपको?
बस ऐसे ही मैम, क्योंकि जो पाँच साल तक थे कुछ हुआ नहीं उसमें, तो आना चाहिए तो बीजेपी को ही।
तो यहाँ से रघुवर दास की बहू हैं और डॉक्टर अजय कुमार हैं।
पूर्णिमा साहू, पूर्णिमा साहू ही जीतेगी।
क्या लग रहा है अभी, हमने युवाओं से बात की तो अब जो सीनियर सिटीजन है वो क्या सोच रहे हैं?
बीजेपी लग रहा है, बीजेपी जाएँगे।
क्यों लग रहा है?
हमको हमको ऐसा अनुभव लग रहा है जो वही केवल जीतेंगे। है वो सब कुछ हमको लग रहा है बीजेपी ठीक है।
क्या मुद्दे क्या हैं वोटर के, क्या सोच रहा है, दिमाग में मन में क्या चल रहा है?
मन में तो हमारा वही चल रहा है, जनता पार्टी वाला।
आपका नाम बताइए।
पूनम तिवारी।
पूनम जी, ये बताइए कि मैया, मैया सम्मान योजना सब महिलाओं को ही लुभाने में लगे हुए हैं। बीजेपी ने घोषणा कर दी है, जेएमएम की सितंबर से आनी शुरू हो गई है राशि, तो महिलाएं क्या कंफ्यूज हैं?
बिल्कुल कंफ्यूज तो होंगी ही ना, अब किसको देख किसको <laughs> पता ही नहीं चलता है भाई, सब कोई अपने अपने लुभाने में लगे हुए हैं।
झारखंड में जारी पहले चरण की वोटिंग के बीच बीजेपी ने कांग्रेस और जेएमएम पर संगीन आरोप लगा दिए। बीजेपी ने कांग्रेस और जेएमएम पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगाया। बीजेपी का कहना यह है कि साइलेंट पीरियड के दौरान कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो जारी कर दिया, तो वहीं झारखंड सरकार ने ग्यारह नंबर को मैया ग्यारह नवंबर को मैया सम्मान योजना की किश्त जारी की, जो कि चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है।
साइलेंट पीरियड में भी घोषणा पत्र जारी करके जिस प्रकार से रांची में कॉन्स्टिट्यूशनल संविधान की धज्जियाँ उड़ाई गई है, मुझे लगता है चुनाव आयोग को इसका संज्ञान लेना चाहिए और कांग्रेस पार्टी के खिलाफ कार्यवाही भी होनी चाहिए। जिस प्रकार कर्नाटक में आप सभी जानते हैं चार प्रतिशत आरक्षण रिजर्वेशन पब्लिक टेंडर में मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस और कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए होगा, इस विषय का तुष्टिकरण आज हो रहा है कि जिस प्रकार कर्नाटक में किसानों की जमीन को छीन करके वक्फ बोर्ड को देने की साजिश कांग्रेस पार्टी ने राहुल गांधी और सोनिया जी के कहने पर रचा था, झारखंड में जेएमएम और कांग्रेस पार्टी इसी प्रकार के षड्यंत्र को अंजाम देने के लिए जो घोषणा पत्र है उसमें अपने बिंदुओं को लेकर आई है। ये चिट्ठी है जमीयत उलेमा का, और जमीयत उलेमा ने झारखंड में कांग्रेस पार्टी के समर्थन में चिट्ठी लिखा है और चिट्ठी लिखते हुए कांग्रेस पार्टी को समर्थन देने की जो अपील की है, ये स्पष्टता के साथ कहती है कि ये जो संविधान की धज्जियाँ उड़ा करके कांग्रेस पार्टी घोषणा पत्र जारी करती है, एससी, एसटी और ओबीसी के आरक्षण को समाप्त करके उस आरक्षण को किस प्रकार मुसलमानों के लिए दिया जा सके उसका षड्यंत्र करती है, उसका पर्दा भी फाश हो रहा है।